हेलो तूणि लास्ट के दो लेक्ञटब्स में हम लोगोंने एकतन क्या होता है और एकतम को रिप्रेजञ्ट कैसे क्या आधा है उसके बारे में जानए यह लेक्ट अरुखुरि को आपना फर्स्ट लेशन पढ़ा था उस फ़र्स्ट लेसंद में हम लोगोंने मैंट्र को necessary किया था में एक लुएसài मेने को classified किया था उसमें मैंने लिखा था कि मेंटर को दो पार्ट में classify किया गया है कॉन कॉन से तो वो है element can compound आपको याद आ रहा होगा ओंद्व अपना मिक्षर है उसको दो पार्ट में क्लासफाई किा है कि हम लोग जान चुके हैं हम लोग चुके हैं फीर इसके बाद को दो पार्ट में क्लस्पाइक किया गया था किसमें मॉलेक्यूल में and आइयन में ठेक है तो देखो हम लोग क्या-क्या पढ़ चुके हैं हम लोग यह सब तो अपने जो लास्ट लेक्चर हुए है जो अपना फर्स्ट लेसल हम लोगों होने अप्य क्या में क्या दिफरेंस होता है कैसे क्या होता हूज सब डिफच्ण आपने न Dumas पढ़ने वाले हैं और टाइम पर्मिट हुआ तो इसको भी पढ़ लेंगे नहीं तो नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे ठीक है आयन के उपार अलग से वीडियो आएगा ठीक है है तो यह सारे अपने क्या हो गए यह सारे अपने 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 होगए और कॉंसा होगा तो दो के मिलने से compound बनता है लेकिन वह जो दो एलेमेंट होने चाहिए उने चिरियेस्कि अगर मैंने ओटु को सह मिलाया तो इह तो compound नहीं बनेगा संजे तो निटरोजन को निट्रोजन से मिलाया तो compound नहीं बनेगा जो अपने element उने ज्याए हो डिफरेंट element होने चाहिए तब जो बनेगा नया प्रोड़क्ट उसको बोलेंगे compound जैसके अगर मैंने लिखा carbon और मैंने उसके साथ oxygen को मिला दिया तो इसको बोलेंगे carbon monoxide अगर मैंने oxygen के दो एटम लिए तो co2 तो इसको बोलेंगे carbon अलग हो गया यहाँ पर carbon अलग oxygen अलग जैसके अगर मैंने h2o लिखा तो यह भी अपना एक compound है क्योंकि यहाँ पर भी दो different type के element कंबाइन हुए है एक hydrogen और एक oxygen है तो यह क्या है यह एक element है ठीक है यह element है यह compound नहीं है जैसके अगर मैंने लिख दिया n2 तो यह भी compound नहीं है सिर्फ यह एक टाइप का element है कौन सा nitrogen तो आपको compound का मतलब समझा गया कि compound कब जब दो different element combine होंगे किस एक proportion में तो उसको बोलेंगे compound ठीक है लेकिन वो जो दो element combine होने चाहिए वो दोनों different different type के होने चाहिए अगर वो same type के हुए तो उसको compound नहीं बोलेंगे compound किसको बोलेंगे जब दो element combine होंगे और दोनों different different type के होंगे तो अभी हम लोग miljard शूरू करते हैं molecules of elements अच्छा ऑलकिल्स ओफ इलिमेंट पढ़ना थो आपको इतना समझा गया होगा कि मोलिक्युल desser एल में में लोग किसको पढ़ने वालें यह सब पढ़ेंगे यह सब किसिम पढ़ेंगे यह सब हम लोग molecule of an element पढ़ने वाले सो वीडियो में एंड तक बने रही है देखते हैं आगे कि स्टुडेंट्स आप लोग को molecules of an element जानने से पहले molecule का मतलब क्या होता है वो जानना जरूरी है तो पहले उसको जान लेते हैं तो दीकि जानी कि जो compound है वो किसका combination है element का combination है सेम वैसे ही molecule किसका combination है atom का combination है इसको मैं लिख देता हूं जैसे कि अगर मैंने लिखा element element मैंने लिखा तो element और element को मिलाने से element और element को मिलाने से जो एक नया प्रोड़क्ट form होता है उसको बोलते हैं compound सेम वैसे ही जब मैं atom को atom के साथ मिलाऊंगा तो जो नया प्रोड़क्ट form होगा उसको बोलेंगे molecule बोलो कुछ समझ में आ रहा है उसको क्या बोलेंगे molecule क्या बोलेंगे molecule उसको क्या बोलेंगे molecule तो आप देखो atom को atom बस बस यह compound में शर्त यह है कि जो element दोनों मिक्स होने चाहिए ना वो दोनों different type क्यों होने चाहिए oxygen oxygen mix हुआ तो compound नहीं बोलेंगे oxygen nitrogen हुआ nitrogen hydrogen हुआ यह सब mix हुआ तो उसको compound बोलेंगे ठीक है atom का ऐसा नहीं atom में same atom भी हो सकते है different atom भी हो सकते हैं उसको molecule बोलेंगे ठीक है तो देखो atom atom के साथ mix कब होगा उसको पढ़ लेते हैं एक बार a molecule is a group of two or more atoms एक group है क्या है एक group है किसका atoms का वो atoms कितने होने चाहिए minimum दो तो होने चाहिए या तो उससे जाधा भी हो सकते हैं ठीक है कम से कम दो atom होने चाहिए या तो उससे जाधा भी हो सकते हैं which are held together by strongly some kind of attractive forces which are held together held together यानि कि एक दूसर से बंदे रहते हैं by some kind of attractive forces किसी force से जो उनको आपस में खीचते रहता है जैसे मैं आप लोग को बताता हूं जैसे मानलो मैं एक oxygen का molecule हो तो जो दूसरा oxygen का molecule होगा मैं उसके साथ ऐसा हाथ पकड के ऐसा हाथ-पकड के खड़े रहूंगा्याने कि हम लोग के बीच Colorado a हैं गाल ओडए ब्साट वंड और मोलए है ऊस पॉर्स में हम बोलते हैं क्या बोलते हैं बोलते हैं उस फोर्स का बोलते मुझे हैं यानिके देखो अगर भक डाल ऑक्सिजेंbooks असका ज़ारे हैं ग्यागाँ, वैंसके बारु आप बंदी यह नोते हैं को जब किसी दूसरी सबस्कीज पोलते हैं बनद कि देखे स्टुडेंट्स molecules of an element पर हम लोग आ तो गए हैं आप लोग इसके इस definition को एक बार पढ़ भी सकते हो ठीक है यह जो लाइन लिखिए ना बस यह तीन लाइन में लिखा है लेकिन लिखा बहुत बड़ी बात है आपको समझने में बड़ा आसानी होगा द्यान से समझेगा देखिए molecules of an element molecules of an element means one two or more atom of the same element existing as one spaces in the free state अब देखिए यहां पर same क्यों बोला उसको समझना ज़रु रही है तो उसको सबसे पहले यहां पर देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को यह बता देता हूं कि same element का क्यों बोले यहां पर यह देखें same element लिखा है न यह same element क्यों बोला same element इसलिए बोला गया क्योंकि अगर जैसे ही मैं इसको different element बोल देता तो यह molecules of an element नहीं रह जाता तभी मोलेकूल सफक्ट कंपाउंड हो जाता याद करो अगर मैं यहां पर डिफ्रेंट एलिमेंट मतलब क्या जब दो एलिमेंट different different element combine होंगे तो वह तो compound बना जता है ना अरे भाईया हम लोगों ने देखा था जो carbon होता है वह carbon एक टाइप का हो गया जो oxygen होता है फिर दूसरे टाइप का हो गया तो यहां पर मैं दो oxygen के तो दूसरा भी oxygen ही होना चाहिए पहला nitrogen है तो दूसरा भी nitrogen ही होना चाहिए पहला argon है तो दूसरा argon होना चाहिए लेकिन क्योंकि argon अपना novel gas है तो वो किसी और के साथ bond नहीं बनाता है ठीक है अपना hydrogen है तो दूसरा भी अपना hydrogen ही होना चाहिए तो ऐसे टाइप के जो होंगे उनको हम लोग क्या बोलेंगे उनको बोलेंगे molecules of an element समझ में आया अगर मैंने ले लिया देखो यह सेम टाइप के है ना तो जब सेम टाइप के मिल रहे है तो उसको बोले molecules of an element जैसे वह different type के होने लगे यहां पर यह different type का यह different to molecules of compound हो गया जैसे ही एस टू ले लिया तो यह क्या है एच अलग टाइप का ओलग तो वह भी compound हो गया तो molecules of compound बोलेंगे उसको तो अगर मैंने लिख दिया मानलों सी ओ लिख दिया तो यहां पर भी सी कार्बन और oxygen कंबाइन है लेकिन वह दोनों different different element के हैं तो यह भी क्या हो गया molecules of compound हो गया molecules of an element के लिए हम लोग को जो दो element लेने हैं वह सेम लेने हैं सेम टाइप के होना चाहिए यहां पर दो item है लेकिन जो अपना element है वह तो एक ही टाइप का एकॉन सा ओनली oxygen is there only nitrogen is here ठीक है आई होप आप लोगों को यह समझ में आ रहा होगा जैसे मैंने लिख दिया है अने स्थ्रे अने स्थ्रें मतलब अमोनिया तो अमोनिया में विधीजों एन है जो कि अलग टैप का है हाइड्रोजन है जो कि अलग टाइप का है इसको लोग बोल रहे हैं कमपाउंड को एडिक है सो इसमें लोग यह वाला पार्ट जो है ना molecules of compound यह वाला पार्ट हम लोग अपने next lecture में करेंगे इस लेक्चर में हम लोग सिर्फ molecules of an element ही करेंगे यानि कि यह वाला पार्ट जब same type के element combine होंगे समझ में आए कि same element क्यों लिखा क्योंगी different element लिखते ही यहाँ पर वह अपना compound बन जाता तब यहाँ पर molecules of compound हो जाता लेकिन यहाँ पर same element लिखने से हमने जो बोला है कि molecules of an element वो है तो इसलिए हम लोगों ने same लिखा है अब जैसके मैंने मेरे last lecture में पिछले जो लिक्चर हुए है उनमें element मलब जैसकी o2 तो है तो मैंने इसमें count करना बताया था कि o2 के कितने atom है तो जो मैंने आप लोग को बताया था कि जो number यहाँ पर लिखा रहेगा वो र पता देना चाहता हूं कि यह जो अपने element रहेंगे उनका जो coefficient रहेगा वो अपना number of molecules रहेगा जैसके अगर मैंने लिखा है 2x मैंने पुछा what is the coefficient of x you will say that coefficient of x is 2 मैंने लिखा x square मैंने पुछा कि what is the coefficient of x square you will say that there is no number looking here it will be 1 so coefficient of x square is 1 मैंने लिखा 2x plus 3y is equal to 0 तो मैंने पुछा कि y का coefficient क्या है you will say that this is 3 मैंने पुछा x का coefficient क्या है you will say that this is 2 so वैसे ही मैं जब पूछूंगा कि o2 का coefficient क्या है तो you will say that यहाँ पर कुछ नहीं है यानिकी 1 है यहाँ पर क्या होगा 1 होगा तो उसको मैं नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा न अरे भहिया देखो जैसे मैंने 5 लिखा है और उसको मैंने denominator पूछा कितना है अप लोग बोलोगे denominator इसका कहा से आ गया तो देखो मैं इसको upon में 1 लिख सकता हूं न हाँ तो इसका denominator कितना हो गया 1 हो गया लेकिन उसको कोईफिशेंट रहेगा ये क्या रहेगा ये क्या रहेगा ये रहेगा अपना number of molecules इसको मिल लिख देता हूं कोईफिशेंट कोईफिशेंट ओफ एलिमेंट इस दा नमबर ओफ molecules is the number of molecules इनके यहाँ पर O2 के कितने molecule है सो O2 का एक molecule है समझ में आया O2 के कितने molecule है O2 का एक molecule है अब देखो अब जैसे ही मैंने लिखा 2H2 सो मैं पुछूंगा hydrogen के कितने molecule है you will say that the coefficient of H2 is 2 so the number of molecules is 2 yes you are correct ठीक है आप बिल्कुल सही बोल रहे हो I hope आप लोग को यह समझ में आ रहा होगा बुरी समझ में आ रहा है सो इसका coefficient क्या है 2 है सो यहाँ पर number of molecules कितना हुआ 2 हुआ अब एक बात और धान देना जैसे ही हम लोग के number of molecules चेंज होगे ना यानि कि 1 से 2 हो जाएंगे वैसे number of atoms भी चेंज हो जाएंगे जैसे आज से पहले तक अगर मैं आप लोग को पूछता कि यहाँ पर O2 का मिलब oxygen के कितने यहां पर हम लोग देखते हैं यहां पर लिख रहेता है वह number of atoms लिखा रहता है तो यहां पर क्या होता तो होता यानिकि oxygen के दो अब मैं यहां पर पूछँगा ना तो यहां पर टू मत बोलना भी है ऐसा क्यों मत बोलना त्योंकि हाइड्रोजन के कितने मॉलिक्यूल है, दो मॉलिक्यूल होने का मतलब पता है क्या एक हाइड्रोजन इस हाथ में होगा, दूसरा हाइड्रोजन इस हाथ में होगा तो ये भी कौन सा होगा, ह2 होगा, समझ में आ रहा है ये भी ह2, ये भी ह2, दोनों ह2 है, तो यहाँ पर ह2 है तो अब मैंने पूछा था कि इसमें hydrogen के कितने atom है तो आप लोग इसको देख करके दो मत बोलना इसमें वह वैलिड है इसमें क्यों ने यह भी कुछ दिर में पता चल जाएगा तो यहां पर देखो hydrogen के अपने हैं तो मैंने दोनों को सेपरेट करके लिख दिया है thinking इसमें कितने this is ك WAY इसमें कितने गभी जते अर्गेत रहेगा याने कि अगर यहां पर coefficient 1 रहेगा धान से सुन लेना फिर उसको बद confusion नहीं हो न चीए जब यहाँ पर coefficient 1 रहेगा तो यहाँ पर जो number लिखा रहेगा वही number of atoms होगा लेकिन जैसे ही यहाँ पर coefficient 1 से 2 हुआ, 3 हुआ, 4 हुआ, 5 हुआ समझ ज़यो, तो यह जो number of atoms हैं यह भी जो यहाँ पर लिखा रहेगा वो नहीं होगा, तो क्या होगा, तो दीखो simple सा, यह तो हम लोग ऐसा उसको separate करके हम लोग count किया हैं अब जरूरी थोड़ी हर बार ऐसे separate करके count करेंगे, example देता हूँ जैसे मैंने वापर 2S2 लिखा है तो हम लोगों ने उसको separate करके क्या किया, count किया separate करके उसको हम लोगों ने count किया है just a minute ठीक है, सिर्फ एक मिनट और रुख जाओ भाईया so देखो हम लोगों ने उसको separate करके count किया है अब हर बार ऐसे करेंगे क्या मैंने लिखा 3H2 जैसे ही मैं पुछूँँगा number of molecules बताओ आप लोग को कुछ नहीं सोचना है सिर्फ इतना देखना है कि इस H2 का coefficient क्या है so हम लोग को H2 का coefficient मेरी आखों से तो 3 दिख रहा है आपके आखों से क्या दिख रहा है comment section में बताना इसका जो number of molecules हो गए number of molecules of H2 कितना हो गया तीन हो गया ठीक है लेकिन जैसे ही मैं पुछूँँगा number of atoms of H2 कितने atom है तो देखो यहां पर देखके 2 मत बोलना क्योंकि हम लोग ऐसा कब कर तक बोल रहा है जब तक इसका जो coefficient होता था वो 1 होता था अब इसका coefficient कितना है 3 है इसको कैसा लिख सकते है 3H2 को मैं कैसा लिख सकता हूँ H2 plus H2 plus H2 यहां पर कितने 2 atom यहां पर भी कितने 2 atom यहां पर भी कितने 2 atom तो total कितने हो गए 6 atom हो गए अब मेरा question यह है कि हम लोग हर बार क्या से सेपरेट करके निखा लेंगे तो उसका अंसर है नहीं तो कैसे निकालेंगे तो देखो आप लोग को क्या करना है जैसे यहाँ पर कोईफिशेंट एक से बदला तो हम लोग को इसका और ये जो नंबर लिखा रहेगा उसका और इसका मल्टिप्लाइ करना है तो टोटल नंबर ओफ टोटल नंबर ओफ एटम आ जाएंगे यानि कि नंबर ओफ एटम ओफ एच्टू कितना होगा थ्री इंटू टू देट इस सिक्स देखो हम लोग ने वैसे काउंट के तो भी सिक्स और ऐसे रूल से निकाला तो भी सिक्स तो नंबर ओफ एच्टू कितना हो गया सिक्स हो गया अच्छा एक बात और धांत से नोटिस करोगे तो देखो यहां पर कोईफिशेंट वन है ना इसका और इसका मल्टिप्लाई करने काब जब नंबर ओफ एटम तब और नमबर ओफ मॉल्क्यूल सा इसके आगे जो कोईफिशेंट लिखा रहेगा वह आई होप आपको समझ में आ गया होगा चलि कुछ और इग्जाम्पल में आप लोग को बताता हूं सो देखिए आप आप लोगों को यह समझ में आ रहा होगा मैं कुछ और एक्जम्पल लिखता हूं ध्यान से देखिएगा फर्स्ट एक्जम्पल जैसे के मैंने लिख दिया 402 इसमें आपको क्या बताना है जितने एक्जम्पल लिखूंगा सारे में आपको number of atoms and number of molecules बताना है ठीक है अदफित हैं अब देखो यहां पर मैंने से लिख आए स्योके इसको मैंने 4 नहीं लिखा मैंने 4 फृचा हॉं यह रहो Alright, था एक लिख इसे जोनो क्बार है इसकार्यूर्चरों फिलाब आफ यह चार एक्जम्पल लिखनी निखें कि यह यह इसे तो compound है और हम लोग compound की बाद तो करी नहीं रहे हम लोग तो element की बात करें सो ऐसे example कब आएंगे next lecture में आएंगे फिलाल आप यह चार example लिखेंगे इन चार example में मुझे number of elements and number of atoms count करके बताओ ध्यान से दिख रहा होगा ध्यान से देखो number of elements and number of atoms count करके बताओ ठीक है तो देखो हम लोग जो अपना फर्स्ट एक्जांपल लिखेंगे उसमें लोग सिंपल सा बोलेंगे कि मेरे को ओटू का coefficient 4 दिख रहा है यानि कि यहां पर number of molecules कितने हो गए number of molecules कितने हो गए हो गए चार और इसी में जैसे मैं पुछूँगा number of atoms बताओ number of molecules of O2 लिख लो ठीक है चार number of atoms of O2 कितना कितना आएगा बताओ दो मत बोलना भाईया क्योंकि हम लोग इतने देर से और क्या सीखते आ रहे हैं कि उसका जो coefficient रहेगा और इसका यह जो number यहां पर लिखा हो रहेगा उसको हमें multiply करना है सो 4 का 2 से multiply करेंगे कितना होगा 4 into 2 चार दुनी 8 सो टोटल number of atoms of O2 कितने आ गए 8 आ गए अब अगर आप इसको ऐसे नहीं करते सो आप इसको ऐसा ऐसा कांटिक करके देखूँगे तो भी आ जाएगा इसको हम लिखेंगे O2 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 ऐसा चार बार लिखेंगे इसको में लोग एड कर देंगे फर कितने एलिमेंट कितने दो यहांपर कितने दो यहांपर कितने दो यह टोटल कितना हो गया 8 हो गया ठीक है ऐसा भी हम लोग कर सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं जाओ तो ठीक है क्योंकि हम लोग को ऐसा ओर्ली आंसर देना है इस वाले पर आ जाते हैं और एंटू इसके आगे का जो कोईफिशेंट अब देखो इसमें कोईफिशेंट की बात नहीं है इसमें हम लोग को क्या करना है यहां पर 3 को 2 से मल्टिप्लाय करना है यान कि क्या लिखेंगे 3 into 2 that is 6 होता है ना 8 किस ने लिख दिया 6 और यह क्या हो गया अरे यह क्या लिखा यहां आरगन नंबर ओफ एटम सोरी पहले मॉलेकूल लिख रहे हैं इतने देर से इसमीं मॉटिप्ली किने इसका जो कोईफिशेंट कितना है 1 , अब n number of atoms , number of atoms of ar , कितना है ? यहाँ पर कुछ ने लिखा है , यहाँ पर भी कुछ ने लिखा है ,1 को 1 से मल्टिप्ल kitaoi करेंगे 1, यानिक इसके molecules भी 1 और इसके Atom भी 1 , तो इसी लिए तो यहां पर लिखा है molecules of an element means one यानि के only one सिर्फ यहां पर एक ही तो element है मलब एक ही atom तो है जो एक molecule बना रहा है लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है जैसके मैंने O2 लिख दिया तो O2 में कितने दो atom है जो की एक molecule बना रहे हैं अगर मैं आप लोगों से पूछू कि oxygen बनने के लिए जो हम लोग सांस लेते हैं वह बनने के लिए oxygen के कम से कम कितने element कितने atom होने चाहिए दो atom होने चाहिए तब जाकर करके oxygen का एक molecule बनेगा तो यह जो वन लिखा है ना यह सारे नोबल गेस के लिए लिखा है नोबल गेस का जो number of molecules रहता है वही number of atoms भी रहता है क्योंकि किसे के साथ कंबाइन नहीं होते हैं इसलिए हम लोगों यह आपर वन लिखा है कौन कौन से है नोबल गेस नोबल गेस है अपना helium neon argon krypton xenon ठीक है और भी है लेकिन फिलाल आप इतनी यादर को इतनी बहुत हैं इसमें कर लो number of molecules है कि अब कितना हो गया उसके आगए जो कोफिशेंट रहेगा वह यानिके एस टू क्याइब कितना है एड सो यह एड हम लिखो number of कि एटम्स आफ एस्टू कितना हो गया इसका जो कोफिशेंट रहेगा वह और इसका मल्टिप्लिकेशन यानिके समझ में आया आप लोग को दिख रहा होगा समझ में आया चलिए अभी एक और टॉपिक बाग किए उसको भी पढ़ लेते हैं तो देखें इस्ट्रेंट्स यहां पर मैंने अपने मॉलेकुल के कुछ टाइप लिखें किस बैसिश्च पर मैंने यह टाइप लिख दिए तो दिपेंडिंग अपन वेदर दा मॉलेकुल कंटेंज वन टू थी फूर एटी से मॉलेकूल्स और कॉल्ड मोनोटेमिक डाय ट्रा इस एक्जाम्पल्स यही है कोई मॉलेकुल कितने नंबर ओफ एटम्स कंटेंज करता है उसके बेसिस पर मॉलेकुल के तीन टाइप है कौन-कौन से मोनोटोमिक डाय एटोमिक ट्राय एटोमिक अब इसके एक्जामपल तो आप लोग समझ गये होंगे मोनो आटिम मिक जिसमें सिरफ एक मॉलेकुल जिसमें सिरेक एक एटम होगा जो सिर्फ एक ऐटम कंटेंड करेगा इसके इएक्जामपल घंपल कैसे हो सारे मॉन्टिम की ही है तो Lib down गया जननानों ओगया एक क्रिपटों ओगया सब्सक्रा कटान Wilson करते डिया इंद इस का ये और मिल्स शब्सक्राइब only two single फिर उससे ज्यादा नहीं होंगे दो बोला मतलब सिर्फ दोई जैसके एक्जामपल लिग दिया ओ टू एच्टू एंटू कितने मॉलेकुल है एक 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 मॉलेकुल तो एक ही बट हम लोगों मॉलेकुल से मतलब नहीं हम लोगों अटम नमबर ऑफ एकम से मतलब है दो एक सबके सो सबके कितने हैं और ये सारे किया हैं ये डा टो मिक है क्योंकि यह इनको क्या बोलने डा इक बोलेंगे जो टीन एल्मेंट कंटेंड करते हैं सबसे बेस्ट एक्जामपल अपना ओजून भी ओजिंट ए उसका यह फॉर्मुल ऑटी कितने element combine है 3 element combine है 3 oxygen टिक है 3 मतलब 3 atomic मतलब atom जिस molecule में combine होंगे उसको पॉलेंगे ट्राय अब polyatomic molecules क्या हो जरूरी थोड़ी हर बार एक दो तीन ही रहेगा कभी तीन से ज्यादा हो गए तो तो 3 से ज्यादा हो गए 4 5 6 7 8 9 10 बिखो उसको क्या बोलेंगे उसको बोलेंगे polyatomic poly मतलब 3 से ज्यादा 3 से ज्यादा जैसे वह इसको polyatomic बोल देंगे तो यह देखो P4 Phosphorus 4 S8 Sulphur 8 Sulphur 6 भी पाए जाता है सो S6 यानि कि इसमें कितने आठ एटम इसमें कितने 6 से चार एटम यानिके 123 तो नहीं है न क्यूंकि एक होता तो मोन अटेंग मी बोलते दो एक होते तो डाय एक तीन अटम होते तो ट्राइटों मिक लेकिन एक दो तीन तो नहीं उससे ज़्यादा है उसको अम लोग सेंपली polyatomic molecules बोलने वाले हैं वह लिए आप ल यह बूराएंगे जैसे अगर वह को इतना देखना आना चाहिए कि वह मोनो एक्टोमिक वो कौन सा नमबर ओफ मोलीकुल्स और सिर्फ ऑलिमेंट की बात की है ठीक है मौलेकुल्स और फंपन जिसमें लोगों ने देखा तो number of molecules करते हैं वो भी देखा अभी हम लोग अपना जो नेक्स लेक्चर होने वाले उसमें लोग मॉल्क्यूल्स ओफ एंड कमपाउंड देखेंगे उस लेक्चर को मिस्स मत करना क्योंकि उसमें इससे ज्यादा नौलेज मिलेगा यानि कि मिलेगा मिलेगा ठीक है उस